हेलो एवरीवन, आज हम लोग देखेंगे 27 जून 2023 का Current Affairs. तो आगे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है हमारा, हाल ही में किस शहर में बलिदान स्तंभ का उद्घाटन अमित शाह के द्वारा किया गया है? तो बलिदान स्तंभ का उद्घाटन जम्मू कश्मीर में किया गया है और जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर या उपराज्यपाल मनोज सिन्हा है। तो बलिदान स्तंभ का उद्घाटन कहाँ किया गया है? जम्मू कश्मीर में किया गया और और ये देश के गृह मंत्री अमित शाह जी के द्वारा किया गया। दूसरा प्रश्न हमारा, 200 अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच खेलने का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया है? तो ये 200 अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच खेलने वाले दुनिया के पहले प्लेयर बन गए हैं। ये क्रिस्टियानो रोनाल्डो हैं, जो कि ये खेलते हैं पुर्तगाल की तरफ से खेलते हैं इंटरनेशनल मैच, और जो क्लब में खेलते हैं वो अल नसार की तरफ से खेलते हैं। अल नसार है जो सऊदी का एक क्लब है। तो 200 अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच खेलने का रिकॉर्ड कौन सा प्लेयर ने बनाया है? तो ये पुर्तगाल के फुटबॉलर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तीसरा प्रश्न है हमारा, हाल ही में इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी रैंकिंग के अनुसार दुनिया में रहने के लिए सबसे सबसे शहर कौन है? तो मतलब दुनिया में रहने के लिए सबसे अच्छा शहर कौन सा है? ये वियना है, ऑस्ट्रिया की राजधानी है, जो दुनिया में रहने के लिए सबसे अच्छा शहर है। ये जो रैंकिंग जारी की गई है इसमें टॉप टेन में भारत का कोई भी शहर नहीं है और इस जो रैंकिंग जारी किया जाता है ये इकोनॉमिक्स इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी किया जाता है। दूसरा रैंक किसे प्राप्त हुआ है? ये डेनमार्क की राजधानी कोपेनहेगन को। पहला है वियना, दूसरा है कोपेनहेगन। आगे बढ़ते हैं। चौथा प्रश्न है हमारा, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2023 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत को जो स्थान प्राप्त हुआ है 127 हुआ है और पहला रैंक है जो आइसलैंड को प्राप्त हुआ। आइसलैंड लगातार 14 सालों से जेंडर गैप इंडेक्स में पहले नंबर पे है। भारत का इस साल रैंकिंग 127 है, इससे पहले भारत की रैंकिंग 135 थी, मतलब आठ रैंकिंग का सुधार हुआ है भारत में। और इसमें पहले नंबर पे कौन है? आइसलैंड। और ये रैंकिंग जारी किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। ये रैंकिंग जारी किया जाता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। पांचवा प्रश्न है हमारा, दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर का निर्माण किस राज्य में किया जा रहा है? तो दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर का निर्माण बिहार के पूर्वी चंपारण जिला में किया जा रहा है। तो दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर का निर्माण बिहार के पूर्वी चंपारण में किया जा रहा है। बिहार के बारे में हम लोग देख लेते हैं। बिहार की राजधानी पटना है और ये एक राज्य के रूप में पहली बार आया था 22 मार्च 1912 को, क्योंकि ये बंगाल से अलग होकर बना था। और इसके जो अभी राज्यपाल हैं राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर हैं, जो नए राज्यपाल बने हैं। और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार जी हैं। तो यहाँ के राज्यपाल कौन है? राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं। यहाँ की राजधानी पटना है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। भारत के सबसे आकर्षक नियोक्ता ब्रांड किस कंपनी को चुना गया है? तो भारत का सबसे आकर्षक नियोक्ता ब्रांड ये टाटा पावर को चुना गया है और ये रैंकिंग है जो एनुअली जारी किया जाता है रैंडस्टैड एम्प्लॉयर ब्रांड के द्वारा। तो दुनिया भारत का सबसे आकर्षक नियोक्ता ब्रांड कौन है? टाटा पावर है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, देखते हैं गिफ्ट सिटी के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है। तो गिफ्ट सिटी के नए चेयरमैन के नियुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है हसमुख आथिया को। हसमुख आथिया को गिफ्ट सिटी के नए चेयरमैन के रूप में नियुक्त किया गया है। हसमुख आथिया इससे पहले रेवेन्यू सेक्रेटरी थे और जब जीएसटी लागू हुआ था तो उस टाइम ये रेवेन्यू सेक्रेटरी थे।
आ, हम लोग देख लेते हैं गिफ्ट सिटी है जो गुजरात में है। गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर है और यहाँ के राज्यपाल हैं श्री आचार्य देवव्रत हैं। यहाँ के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल हैं। गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल हैं, राज्यपाल हैं श्री आचार्य देवव्रत। और गिफ्ट सिटी है जो गुजरात में है। आठवां प्रश्न है हमारा, एशियाई फेंसिंग चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो एशियाई फेंसिंग चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली फेंसिंग महिला कौन बनी है? भारतीय तलवारबाज भवानी देवी बनी है, जो एशियाई फेंसिंग चैंपियनशिप में पदक जीती हैं। आगे बढ़ते हैं, नौवां प्रश्न हमारा, हाल ही में फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो नए फिनलैंड के फिनलैंड के नए प्रधानमंत्री के नियुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है पेट, पेटेरी ओरपो को। पेटेरी ओरपो को फिनलैंड के नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है। फिनलैंड की राजधानी है जो हेलसिंकी है। फिनलैंड है जो हाल ही में नेटो का मेंबर भी बना है। तो नेटो में अभी मेंबर हैं थर्टी, थर्टी वन मेंबर हैं। और नेटो की हेडक्वार्टर कहाँ है? नेटो का हेडक्वार्टर है जो ब्रुसेल्स में है और ये बना था 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को। आगे बढ़ते हैं हम लोग, दसवां प्रश्न हमारा, पैंतालीसवें यूरोपीय निबंध पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो 45 यूरोपियन निबंध पुरस्कार से सम्मानित किया गया अरुंधति राय को। तो अभी यूरोपियन यूनियन में कितने मेंबर हैं? 27 मेंबर हैं। इससे पहले 28 मेंबर थे, लेकिन ब्रेग्जिट के बाद ब्रिटेन इससे अलग हो गया और इसके बाद इसके 27 मेंबर बचे हैं। तो 45वें यूरोपियन निबंध पुरस्कार से सम्मानित किया गया अरुंधति राय को और जो निबंध लिखे हैं उनका नाम है आज़ादी के लिए। आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवां प्रश्न हमारा, जर्मन शांति पुरस्कार 2023 से किसे सम्मानित किया गया है? तो जर्मन शांति पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया सलमान रुश्दी को। सलमान रुश्दी को जर्मन शांति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। बारहवां प्रश्न हमारा, हाल ही में भारत किस देश को मिसाइल कॉर्वेट आईएनएस, आईएनएस किरपान उपहार में दिया है? तो भारत ने जो अपना जो एक मिसाइल कॉर्वेट है आईएनएस किरपान को उपहार में दिया है वियतनाम को। वियतनाम की राजधानी क्या है? हनोई है और यहाँ की करेंसी है क्या? वियतनामी डोंग है। तो ये आज का हमारा 27 जून 2023 का Current Affairs था। तो जो भी इस चैनल पर नया सब्सक्राइब कर लें। Thank you everyone.